मरलिन मुरो हॉलिवुड की एक ऐसी अदाकारा थी, जो जब तक जिन्दा रही सुर्खियों में रही। कहते हैं कि कैमरे के सामने वह हमेशा जवान ही रही। इतनी जवान की उनकी एक जलक पाने के लिए लोग घंटों इंतजार में खड़ा रहना पसंद करते थे। सबकी चाह होती थी कि उन्हें मुन्रो के साथ वक्त बिताने का मौका मिले, लेकिन मुन्रो किसी के हाथ कहां आने वाली थी। उन्होंने अपने साथ ही खुद चुने। उनका नाम अमरेकी राष्ट्रपती जॉन कैनेडी से लेकर गायक फ्रैंक सिनात्रा तक से जुड़ा। कहते हैं कि उन्होंने कई शादिया की, लेकिन उन्हें सिर्फ दर्द मिला। वह अंतिन समय तक प्यार के लिए तरस्ती रही और महस 36 साल की उम्र में अपने चाहने वालों को हमेशा के लिए अलविदा कह गई। तो आए तस्वीरों में मुन्रो के जीवन के कुछ क्वोट्स को सुनते हैं। मुस्कुराते रहो क्योंकि जीवन एक खूबसूरत चीज है और इसमें मुस्कुराने के लिए बहुत कुछ है। किसी और के होने की चाहत उस व्यक्ति की बर्बादी है जो आप हैं। एक बुद्धिमान महिला चुम्बन देती है लेकिन प्यार नहीं करती सुनती है लेकिन विश्वास नहीं करती और कोई उसे छोड़ने से पहले वह छोड़ देती है। आप एक बार अस्फल हो जाते हैं, इसका मतलब यह नहीं है कि आप हर चीज में अस्फल होने वाले हैं। शरीर को देखने के लिए है, ढकने के लिए नहीं है। जब आपके पास पैसे नहीं होते, तो समस्या भोजन की होती है। जब आपके पास पैसा हो, तो समस्या स्वास्थ्य की होती है। यदि आप दो मुह वाले हैं, तो कम से कम उनमें से एक को सुन्दर बनाएं। शादी का मुझ पर पहला प्रभाव सेक्स में रुची की कमी को बढ़ाने का था। असल में हमारी शादी यौन विशेशाधिकारों के साथ एक तरहे की दोस्ती थी। यदि आप एक महिला को हनसा सकते हैं, तो आप उससे कुछ भी करवा सकते हैं। सेक्स प्रकृती का हिस्सा है। मैं प्रकृती के साथ जाती हूँ। एक अच्छा दोस्त बनना सीखें क्योंकि एक दिन आप उपर देखेंगे और कहेंगे कि मैंने एक अच्छा दोस्त खो दिया है। एक बुद्धिमान लड़की अपनी सीमा जानती है, एक स्मार्ट लड़की जानती है कि उसकी कोई सीमा नहीं है। एक मजबूत पुरुष को एक महिला पर हावी होने की जरूरत नहीं है। दोस्त आपको जैसे आप हो वैसे ही स्वीकार करते हैं। मर्दों की सबसे बड़ी कमी ये है कि वो बोलते बहुत हैं। उनको तभी फर्क पड़ेगा जब आप चले जाओगे। अगर मेरे जीवन में सिर्फ एक चीज है जिस पर मुझे गर्व है, वो ये है कि मैं कभी भी रख्खैल नहीं रही। जो मर्द सोचते हैं कि एक औरत के पुराने प्रेम संबंध उसका उनके लिए प्यार कम कर देते हैं। कोई सेक्स गलत नहीं है अगर उसमें प्यार है। सब कुछ होने के बाद भी बिना आशा के जीवन कुछ भी नहीं है। हम सभी को बूढा होने से पहले जीना शुरू कर देना चाहिए। कर देना खुरू कर देना चाहिए। को झालको के बिना धीन शावाँ नहीं है। कर देना लुवाग रुरू कर देना चाहिए।